Welcome to my channel Learn With A Study, दोस्तों this is the number system and algebra part 37 session, इस session में हम देखेंगे राकेस यादो के class notes के question, question number 196 to question number 200 के video solution, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बारा है तो चैनल को subscribe कर लें ताकि आपको regular update मिल सके, देर नहीं करते हैं, देखो एक तरब से समझ लेना कि saw tricks क्या है, saw tricks का मतलब क्या है, कि जै याद रखना ये, अगर इधर भी 5 है, और इधर भी क्या बन जाएगा, ऊपर 44 into क्या 1 by 5 बन जाएगा ना, दोनों सेम है, आगे वाले के सेम आ जाए, तो ऐसे question को याद रख लेना कैसे की जाता है, देखो, तीन, देखो, एक सबसे पहला वाला 9 है, उसको 9 लिख लेना है, बाकी जितने भी 9 है, उसको 0 कर लेना, एक, दो, तीन, चार है, तो 4, 0, ये तुम्हारा answer हो गया, जैसे इसमें देखो, 9 से 5 कट गया, 5 times में, 1 by 5 पहले भी है, 1 by 5 बाद में है, तो इस types के answer को direct कर लिया जाता है, कि 9, पहला वाले 9 को लिख लो, और बाकी 2 9 है, उनको 0 कर ल दूँगा, उसमें मैं सीखाऊँगा कि 1 to 100 तक के आपको question को कैसे multiply करना है, square root को कैसे find out easily किया जाता है, cube root को कैसे found out easily किया जाता है, और multiply कैसे आपको approach data से आपको option कैसे choose किया जाता है, ये सब चीजे बैदिक मत का part है, वो ची मैं आपको खरा दूँगा, next question है, question number 198, 198 question इसको लिख सकता हूँ, 99 plus 3 by 7, और plus इसको लिख सकता हूँ, 99 plus 4 by 7, या तो इतना नहीं लिखके direct ही लिख लेता, 99 common कर लो सब में, ठीक है, 99 common कर लो, 99 कितनी बार आया है, 1, 2, 3, 4, 5, 6 बार आया है, क्योंकि ऐसे तुम्हारा 4, 5, कितना, 99 into 6 by 7 पर जा रहा है न, इसको 99 plus 6 by 7 कर लो, इस तरह से, तो यह बताओ, मैं आपको slow करा रहा हूँ, हमने simple लिख लिख लिया, 99 लिख लिया, कितने बार आया है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, क्योंकि 6 लास्ट में 6 जा रहा है न, 6 बार, 6 इसको कर लो, और इधर क्या बन जाएगा, तुम्हारा 1 by 7 plus 2 by 7 plus 3 by 7 plus 4 by 7, कहां तक जाएगा, dot dot 6 by 7, बस simple सा चीज है, अब देखो, इसको भी मैं बता रहा हूँ, 99 into 6 कर लिए, अब नीचे देखो, नीचे तुम 7 LCM ले लो, उपर क्या बन गया, 1 plus 2 plus 3 plus dot dot dot, कितना, 6 तक, अब एक चीज आपको मैं बता दूँ, कि अगर आपको पता होगा, तो जोड या तो इसमें तो जोड भी सकते हो, 99 into 6 into, देखो, जोडोगे तो 5 इधर आएगा, प्लस 4 आएगा, 6, 5, 11, 11, 4, 15, 15, 13, 18, 18, 18, 22, 21, 22, 27 कर लेना, यानि कितना होगा, 3, यानि कि 99 into 18 कर लेना, 99 into 18 करोगे तो तुम्हारा, कितना हो जाएगा, 5, 9, 7, 8, 9, 8, 72, रोख जाओ, कहीं रोख जाओ, 9, 6, 4, 5, 9, 4, और ये, ओहो, सॉरी, ये तो प्लस होगा, यहाँ पे प्लस हो जाएगा, लोग, प्लस, हमारा प्लस हो जाएगा, यहाँ पे रोख जाओ, देखो, यहाँ पे, फिर से अगेन आपको समझाता हूँ, जैसे आपको कोई दिक्कत हो, इरेज करने मे बड़ा प्रोब्लम होता है, मैंने फिर से समझा दिया, देखो, 99 प्लस, 1 बाई, इसको लिख लो, 99 प्लस, 2 बाई, 7, प्लस, इसको लिख लो, 99, इसको मैं लिख रहा हूँ, 3 बाई, 7, प्लस, ऐसे ही लिखना है, कहां तक, 99 प्लस, 6 बाई, 7, देखो, 99, सब में है, 99 हमने क कर लिया कितने बार आया है एक, दो, तीन, चार, पाँच लाशन में कितने चे बार दूगा है, यहां तक समझ में आ गया, प्लस अब प्लस तो कर लिए, अब क्या बचा? इधर 1 by 7 plus 2 by 7 plus 3 by 7, यहां के बाद प्लस है, प्लस ऐसे करते कहा सबीड बार, कितना हो गया 69 प्लस इसको करोगे अगर इसको करना है तो एक ची मैं आपको बता देता हूं देखो यह LCM नीचे कितना हो जाएगा 7 1 प्लस 2 प्लस 3 प्लस 4 प्लस 5 प्लस 6 इतना ही जाएगा अगर क्या कर लोगे 594 प्लस यह बन जाएगा तुम्हारा 21 597 प्लस 597 क्या हो जाएगा तुम्हारा एंसर नई तो एक और ची फार्मूला बताते तो एक किसी चिछ तरह से भी आ सकता है उपर तो यह चीज़े याद रख लेना यह फार्मूला बहुती काम आएगा मैं आपको तीन फार्मूला लिखवा भी देता हूं वह बहुती इंप हैं देखो इंपोडेंट कौन-कौन से फार्मूले टीन है जैसे देखो मैं आपको कलर लेके बता देता हूं एक होता है कि 1 प्लस 2 प्लस 3 प्लस डॉट डॉट अगर एन तक जाए इसका फार्मूला होता है एन इंटू एन प्लस 1 बाई 2 फोर एक्जामपल अगर हम से टोट डोट अगर एन स्कौईर तक जाए तो इसका फार्मूला होता है एन इंटू एन प्लस 1 इंटू टू एन प्लस 1 डिवाईड़ बाईड बाई क्या 6 जैसे तुमसे कोस्चन पूचक दिया 1 प्लस 2 ए्ष। प्लस 3 इंक फ्लस 3 ध्लस डोट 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 प्लस 10 square तक, तो 10 की value क्या होगे, 10, 10 into 11, क्योंकि n plus 1, 2 into 10, 20 plus 21, divided by 6, 6 से काट लेना, 3 दो नी 6, 3, 7, 21, 25, 10, यानि कि 55 into 7 कर लेना, answer आ जाएगा, तीसरा एक और फार्मूला होता है, 1 plus 2 plus 3 plus dot dot dot, sorry, ये तो किया हुआ है, होता है, 1 q plus 2 q plus 3 q plus dot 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 plus n q होए, तो इसके लिए फार्मूला क्या होता है, n into n plus 1 divided by 2, ये वला होता है, बस इसका क्या होता है, finally whole square, इस तरह से ये तीनों फार्मूला से questions सम्टाइम्स पूछे जाते हैं, direct आपके SSC CGL exam में, कोची मैं आपको यहाँ पर mention कर दिया, next question देखो, next question, ऐसे questions 1 by 3, so on, उसी तरह इसको लिख सकता हूँ, जितना भी दिया हो, एक, दो, तीन, तीन, छे, छे, प्लस 1 by 3, हमने लिख लिया, अब देखो, लिखने के बाद ये बताओ, इसको मैं 1 by 3 को एक साइड लिख देता हूँ, देखो, 9, 99, इसको अलग लिख लो, तो 9 plus 99 plus, so on, कहां तक चला गया, एक ये बला देखो, 9, 9, 9, 3, 4, 5, 6, यहां तक, और उसी तरह 1 by 3, देखो, 1 by 3, 1 by 3, 1 by 3, 1 by 3 जा रहा है, 1 by 3 plus, 1 by 3 plus, 1 by 3 plus, यहां तक कितना बार जाएगा, 6 बार जाएगा न, क्योंकि यहां छे तक एक एक बढ़ते जाएगा, तीन पर 3, 4 पर देखो, जार पर यहां पर 3, 4 होता, 1 by 3 होता, योन यानि कितना, 1, 2, 3, 3 तक गया, यहां पर 4 हो गया, 5 हो गया, और 6, यानि कि यह simple याद रखना 6 बार होगा, ठीक है, क्योंकि 6 बार में तभी तो 6 नाइन आ रहा है, अब इसको जोड़ना है, तो इसके लिए जोड़ देना, simple सा चीज, इसको जोड़ना भी आसान है, याद देखो 9 प्लस 99 प्लस, ठीक है, तीसरी बार क्या होगा, टीपल 9 चोथी बार क्या होगा, 4, 9, पांच में बार क्या होगा, 5, 9 और 6 बार क्या होगा, 6, 9, ठीक है, अब इसको जोड़ने के लिए भी, अगर आप चाहते हो, तो 9 कोमन कर लेना, तो बच जाएगा, क्या, 1 प्लस, ठीक है, 11 प्लस, ठीक है, तुमारा कितना बन जाएगा, 1, 1, 1 प्लस 1111 प्लस इस तरह से बन जाएगा नहीं तो आप इस तरह से लिका लेना 1111 प्लस इस तरह 6 कर लेना और इधर क्या तुम्हारा कर लोगे इसको करना है तो तुम्हारा 1 by 3 into कितनी बार आया है छे बार आया है तो 6 यानि कि इधर 2 हो जाएगा ये प्लस है जितना भी आएग सुर्ष धेकर करोगे तो लास में दो जोड़ना है तो इस तरह से ओब आई ओपशन तुम लिख लोगे क्योंकि यू इधर is कॉस्ट को सोल्ब किया ज 무대 से दिखंट तो ससे मैंने बोला तक कि इस में कॉमन करवाया था कि na acred को मिक्लित इसको मैं solve करना आज चलो next part में आहीं गया बता हीं देता हूं जैसे देखो कैसे करोगे हमने क्या कर लिया 100 संख्याएं तक ये जाएगा ठीक है तो हमने पहले में common कर लिया 4 common कर लिया तो क्या बचा 1 दूसरे में क्या बन गया 11 तीसरे में 11 इस तरह से question बन गया और कहा तक जा रहा है तुमारा 100 संख्याएं तक या जिसको बोलो 100 संख्याएं या term तक ठीक है यहां तक समझ में आ गया अब देखो 4 ऐसे question को multiply हम अब 4 है ऐसे series को multiply करने का हमें rule नहीं पता है क्योंकि इसमें तो था कि 6 अंक तक था तो 6 अंक तक तो multiply कर लिए क्योंकि इससे ज़्यादा गया ही नहीं था इसमें 100 संख्या तक चला गया तो ऐसे करने के लिए हम क्या करते हैं अपने से याद रख लेना कि 9 से multiply 9 से divide करते हैं क्यों करते हैं वो भी चीज़ आप समझ जाओगे 11 प्लस 111 प्लस ऐसे करके 100 संख्या तक जाना है ठीक है 100 टर्म्स तक जाना है ठीक है या संख्या तक जाना है अब मैं क्यों कर रहा हूँ इधर क्या बन गया 4 by 9 अब 9 का multiply कर दो 9 plus 99 प्लस क्या बनेगा 999 so on बन गया ठीक है ऐसा हम क्यों कर रहे हैं अब भी यह आपको बता रहा हूँ जैसे देखो 4 by 9 इसको लिख सकता हूँ मैं क्या 10 minus 1 ठीक है 10 minus 1 लिख सकता हूँ इसको क्या लिख सकता हूँ 100 minus 1 लिख सकता हूँ उसी तरह इसको क्या लिख सकता हूँ 100 1000 minus 1 100 on लिख सकता हूँ यहाँ पे 100 term तक, तो यानि कि इससे क्या pattern चल रहा है, 10 पर 1-1 हो गया है, इधर क्या बन जाएगा, 10 पर 2-1, इधर क्या बन गया, 10 का Q-1, इधर 100 पर जा रहा है, तो 100 पर 100-1, यहाँ तक समझ में आ गया, अब simple साहई, 4 by 9 कर लो, 4 by 9 कर लिए अब तुमको यह पता चल जाना चाहिए क्या देखो यह वला उपर वला देखो 10, 10 का S2, 10 का Q, 10 का यह GP का फार्मूला क्योंगे 10 plus 10 का S2 plus 10 का Q हर में common difference कितना है common difference 10 का है 10 का multiply चल रहा है 10 का multiply करते चलो तो इसके लिए फार्मूला मैंने बताया था ना कि यह वला अगर GP में फार्मूला पढ़े होगे तो क्या होता है A into R पे पावर N minus 1 divided by R minus R minus 1 तो देखो A की value कितनी है तुमारी A की value यहाँ पे है 9, 10 लो हमने 10 ले लिया into R पे पावर हर case में अगर ऐसे करूँगा R तो क्या हो जाएगा तुमारा 10 है कोई 10 का multiply है तो R 10 पे पावर ठीक है कितना तक है यहाँ तक जा रहा है तुमारा 100 टर्म तक तो 100 N की value minus 1 divided by R minus 1 R minus 1 यहाँ 10 minus 1 और तुमारा इधर क्या जा रहा है देखो minus 1 minus 1 minus 1 कि हां तक 100 तक यहां तक यानी 100 बार यानी 100 यह हो जाएगा क्योंकि देखो minus 1 minus 1 minus 1 कहां तक जा रहा है 100 टाय में 100 into minus 1 यानी क्या होगा minus 100 इस तरह से तो इस तरह से यह होगा अब इसको direct solve कर लेना solve कर लोगे यहां पे 9 हो जाएगा 9 का इसमें multiply कर लेना बस यह तुम्हारा क्या कहलाएगा answer तो यह सब चीजे normally नहीं पूछे जाती है class 11-12 के अगर आप real में पढ़ो तो AP, JP, HP क्योंकि मैं actually पढ़ाता हूँ इंडिये के students को तो मेरे को पता है कि यह चीजे AP, JP, HP का part है वो भी काफी details में ऐसे आप question बहुत rare case में पूछे जाते है नॉर्मल नहीं पूछे जाते है फिर भी अगर पूछ देता है तो मैंने आपको समझा दिया है अगर इससे भी जाधा details आएगा तो मैं mens में अगर आ भी सकता है मैं देखूंगा question तो मैं उसके recording आपको करा दूँगा अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो मैं वीडियो को लाइक करें अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को subscribe करें ताकि आपको regular update मिलती रहे thank you, bye bye